कोई बात नहीं, आईफोन है सर, आईफोन हैंग नहीं होते। कौन कह रहा था? <laughs> वो जीटी नाम था ना इसका, दिक्कत तो ये हो गई सबसे बड़ी। आपके लिए उम्दा अनबॉक्सिंग लाए हैं। कम ऑन भाई, gaming tws का चल रहा पूरा ट्रेंड, मतलब कोई ब्रांड कह रहा कि gaming tws मैं भी निकाल लूंगा, eksa कह रहा मैं भी निकाल लूंगा। आज है हमारे पास eksa के GT1। ये नाम हमारे ज्ञान थेरेपी भैया से इतना इंस्पायर हो रहा भाई। <laughs> जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। और ये जो हमारे tws है अभी ये लॉन्च नहीं हुए जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, हो सकता है जब वीडियो पब्लिश हो तब लॉन्च हुए हो ना हुए हो, कुछ नहीं कह सकता। वैसे तो ये 4000 के लिस्टेड है, बट वैसे इसकी जो प्राइसिंग है वो 3000 या 3500 रहने वाली है। लाइक अगर 3500 रहेगी तो 15% का कूपन कोड मिल जाएगा मेरे नाम से, तो 3000 के पड़ जाएंगे। तो अगर ये 4000 में भी लॉन्च होते हैं तब भी 15% का कूपन कोड लगा के 3400 अप्रॉक्स पड़ जाएगा। तो इस वीडियो में इसको जज जो करेंगे ना वो 3500 के हिसाब से कर लेंगे, ठीक है। तो उससे आपको पता लग जाएगा कि 3500 में वर्थ इट है या नहीं। इतनी खतरनाक पैकिंग, वो भी केबल की। एक type A to type C cable मिल जाएगी, एक कान में डालने वाली बबलियां सी मिल जाएंगी। और क्या है वो tws कहाँ है? तू मुझे शूट करने देगा नहीं देगा? tws लेके बैठा हुआ। एक हमारी यूजर मैनुअल मिल जाती है और ये है हमारी फाइनल डिवाइस। यहाँ पे eksa की ब्रांडिंग है। तो बॉक्स से निकालते अगर पहला इंप्रेशन आपको बताऊं तो भाई बिल्ड क्वालिटी काफी सॉलिड है, प्लास्टिक काफी बढ़िया यूज किया हुआ है इसका, और जो हिंज की क्वालिटी है वो भी यहाँ पे काफी बढ़िया मिल जाती है। और देखते हैं tws निकलते हैं, नहीं, tws की मैग्नेट भी बढ़िया है। और ये निकल जाते हैं हमारे ईयरबड्स। प्रॉपर gaming टाइप का डिजाइन इन्होंने बना रखा है, इस पे भी eksa की ब्रांडिंग कर रखी है और आगे से एक ग्लॉसी फिनिश में। और एक चीज आपको दिखाऊं, वही gaming है तो लाइट है तो लगाएंगे। यहाँ पे आगे ब्लू कलर की लाइट चलती है और इनके tws में भी ब्लू कलर की लाइट चलती है, तो एकदम बढ़िया अट्रैक्टिव लुक के साथ आता है हमारे यहाँ पे ये। अब इतनी जरा आउटर बिल्ड विल्ड की बात होगी, कंफर्ट भी चेक कर लेते हैं। ओ कंफर्ट इज गुड, नहीं निकल रहा। अब इसके आपको की फीचर्स बताता हूँ। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 हमारे को यहाँ पे मिल जाता है और IPX4 water resistant है, तो पानी के छपा के पाके लग जाए। और ये तो बी रोल जो तुम्हारे सामने आ रहा है ये तो लेना मतलब मैंडेटरी है, पानी के पुचकारियां मार के दिखा देंगे कि खराब नहीं होते, नहीं होते भाई, चेक कर लिए। <laughs> और इसके अंदर आपको टच कंट्रोल्स मिल जाएंगे, वही टैप करना हो, असिस्टेंट खोलना हो, गाना प्ले पॉज करना हो और कॉल्स अटेंड करना, डिस्कनेक्ट करना, सारी चीजें इसके अंदर मिल जाएंगी आपको। अब ध्वनि प्रदर्शन वाला हमारा यंत्र है, I mean TWS है, कैसी आवाजें देते हैं वो मैं आपको बताता हूँ अभी सुन के। वैसे मैं पहले सुन चुका था बट मैंने दोबारा इसलिए सुना था कि कैमरे पे एकदम ऑनेस्ट रिएक्शन निकल गया है। अब इसकी साउंड को कंक्लूड करता हूं आपको। म्यूजिक के मामले में ट्रेबल बहुत बढ़िया है, gaming के हिसाब से तो मतलब ट्रेबल अच्छी है, क्रिस्प है साउंड, बेस बहुत बढ़िया लगा मेरे को, बेस एकदम बूमबास्टिक, लाउडनेस कम है, ठीक है, लाउडनेस म्यूजिक के हिसाब से नहीं बने हुए, gaming में हमारे को ज्यादा लाउडनेस नहीं चाहिए होती, तो मतलब बिल्कुल एकदम लाउड आवाज अगर आपको पसंद है तो ये आपके लिए नहीं है। म्यूजिक के लिए अगर आप स्पेसिफिकली ढूंढ रहे हो, gaming के लिए आप ढूंढ रहे हो तो मैं बोल क्यों रहा हूं, गेम टेस्ट करके बताता हूं आपको। तो यहाँ पे हमने BGMI चला लिया और एंड्रॉइड फोन में चलाई है, ठीक है, वन प्लस सिक्स में खेल रहा हूं क्योंकि मेनली एंड्रॉइड फोन्स में ही मतलब latency का पता लग पाता है। आईफोन में तो मतलब ऐसा होता है दूसरे tws की भी latency तगड़ी होती है। और हाँ, latency ज्यादा है, 38 मिली सेकंड latency के साथ आते हैं, मतलब अभी तक का लोएस्ट मैं जो टेस्ट कर रहा हूँ लोएस्ट latency के साथ, तो पूरी वायर्ड वाली फीलिंग देनी चाहिए इसको, नहीं देगा तो भाई गलत बात है।
भाई latency तो बहुत सही दे रहे हो मन, ये तो एकदम ऐसे वायर्ड वाली फीलिंग आ रही है इसको पहन के।
ओ ओ ओ बंदे आगे बंदे आगे।
भाई latency के मामले में कोई दिक्कत नहीं है, एकदम बिल्कुल रियल टाइम फीलिंग आ रही है, वायर्ड वाली फीलिंग दे रहा है पूरी। और ट्रेबल अच्छी होने की वजह से ना gaming एक्सपीरियंस जो हमारा वो काफी बढ़िया हो जाता है। आपको एक ना latency टेस्ट दिखाता हूँ, उससे आपको पता लगेगा भाई क्या ही तगड़ी latency के साथ आते हैं ये। तो भाई देख ली तुमने latency, अब माइक टेस्ट भी देख लो। मेनली तो माइक की क्वालिटी और latency से जज करो, क्योंकि gaming tws है ना, तो टीम वीम से एकदम बढ़िया वार्तालाप होनी चाहिए।
और गाइस ये इसका माइक का टेस्ट। अब जो आवाज सुन रहे हो वो इन टीडब्ल्यूएस से रिकॉर्ड हो रही है। पता ना कमेंट करके यार, मैं तो एक ही लाइन बोल बोल के थक चुका हूँ। चलो सब्सक्राइब करो इसी बात पे, लाइक मार दो। कैसे हो आप? बढ़िया आवाज।
भाई माइक की क्वालिटी डिसेंट है, मतलब मेरे को पर्सनली सही लग रही है। आपको कैसे लग रही है आप तो बता ही दोगे, मैंने अभी सुनी है जस्ट। और tws है, बैटरी बैकअप की बात आती है, सिक्स आवर्स का बैटरी बैकअप आपको tws से मिल जाएगा और थर्टी आवर्स का बैकअप आपको केस इंक्लूड करके मिल जाएगा। तो टोटल थर्टी सिक्स आवर्स हो जाते हैं, सिक्स इंटू फाइव थर्टी, यानी कि पांच बार ये tws को चार्ज कर देगा। तो बैटरी बैकअप भी अच्छा है gaming के हिसाब से, मतलब बैटरी लंबी चाहिए होती है, आप लंबे टाइम के लिए आप गेम खेलोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यार ये था इनका पूरा रिव्यू eksa GT1। और eksa का एक प्लस पॉइंट और है, आपको टू इयर्स की वारंटी मिलती है, तो एक बढ़िया चीज होगी। और बात करते हैं कंक्लूजन को लेके, तो भाई 3500 के हिसाब से मैं जज करूंगा, क्योंकि अगर 4000 पे भी लॉन्च हो गए तब भी 15% का कूपन लगेगा, और अगर 3500 पे लॉन्च हो गए तो, तो 3000 पहुंच जाएगा, तो वो तो लोएस्ट हो गया। तो 3500 के हिसाब से भाई latency, gaming परफॉर्मेंस, जैसी ट्रेबल चाहिए सब चाहिए बढ़िया है। बाकी चैनल पर बहुत सारे tws हैं, उनके भी रिव्यूज आप देख सकते हो। प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो आपको पता चल जाएगा और आपकी चॉइस ईजी हो जाएगी। और जब आपकी चॉइस ईजी हो जाएगी चैनल को तब सब्सक्राइब करना, ठीक है। चलो लाइक तो मारते जाओ और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।